हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे रहें। नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज आप लोग के लिए एक बहुत ही कारगर औषधि लेकर आया हूं और दोस्तों बहुत ही गजब के इसके फ़ायदे हैं, जिसका नाम है दोस्तों सेमल। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि ये सेमल का पेड़ है और ये छोटा पेड़ है, थोड़ा पत्ता तो अच्छी तरह से दिख नहीं रहा है और इसका ये जड़ है, आप लोग देख सकते हैं। मैं अच्छी तरह से आप लोग को दिखा देता हूँ। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि ये सेमल का पेड़ है और दोस्तों इसमें कांटे किस्म के ऐसे नुकीले नुकीले लगे रहते हैं, आप लोग देख लीजिए। दोस्तों देख सकते हैं अच्छी तरह से। दोस्तों मैं बता दूं कि धातु रोग में बहुत ही कारगर औषधि है दोस्तों, बहुत बहुत जल्द असर दिखाती है और आयुर्वेदिक में बहुत माना जाना औषधि है। और दोस्तों इसका सेवन यदि करते हैं तो आप लोग की धातु रोग समस्या बहुत जल्द जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों आप लोग अच्छी तरह से पहचान लीजिए, आप लोग को पहचानने में दिक्कत ना हो। अभी दोस्तों मैं इसका पत्ती भी दिखाऊंगा और पूरा परिचय कराऊंगा कि आप लोग अच्छी तरह से पहचान लें। तो दोस्तों आप लोग पहचान गए होंगे अच्छी तरह से कि ये सेमल है और सेमल का पेड़ है और उसके सारे पत्ते हैं, आप लोग देख सकते हैं। अभी मैं इसको तोड़ के रखा हूँ, जो आप लोग को मैं पूरी जानकारी दूंगा इसके बारे में। दोस्तों इस समय तो पत्तियाँ थोड़ा पकी है, नहीं तो दोस्तों बहुत हरी भरी रहती है। है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इसकी पत्तियाँ इसी तरह रहती है। दोस्तों धातु रोग में शीघ्र पतन में इसका प्रयोग कैसे करना है, आइए आप लोग को मैं अच्छी तरह से बताता हूँ। दोस्तों इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से कितनी पुरानी समस्या सही हो जाती है, आप लोग को मैं इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों यदि मेरे चैनल पे नए नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें, क्योंकि जो भी वीडियो ऐसा अपलोड होगा आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो दोस्तों आप लोग पहचान गए होंगे कि ये सेमल का पत्ती है। और दोस्तों इसी तरह जो डाल होते हैं, आप अच्छी तरह से देख लीजिए कि इसमें थोड़ा सा जो लास्ट में इसके डाल रहते हैं थोड़ा इस किस्म का है, थोड़ा नाजुक रहता है। और दोस्तों इसी चीज़ को आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों आप पंद्रह दिन इस्तेमाल करिए, आपको बहुत ही गजब रिस्पांस मिलेगा। और दोस्तों सही होने के बाद भी पंद्रह दिन एक्स्ट्रा चला दीजिएगा, जो आपको दोबारा समस्या ना आए। तो दोस्तों मैं बता दूं कि आप लोग को इसी का सेवन करना है, जहाँ से मैं दिखा रहा हूँ यहाँ से दोस्तों इधर तो थोड़ा टाइट होता है और इधर बहुत नाजुक होता है। तो दोस्तों तीन डालियाँ आप तोड़ लें, जो दोस्तों ऊपर वाला जो हिस्सा होता है इसको अच्छी तरह से यहाँ से काट लें और पत्तियाँ इसी तरह से आपको तोड़कर फेंक देना है दोस्तों।
इतना पर से आपको लेना है। जो दोस्तों देख लीजिए अच्छी तरह से कि जितना ये नाजुक रहेगा आपको पता चल जाएगा कि इधर से कलर थोड़ा चेंज हो गया है, इधर से थोड़ा आप नाजुक लग रहा है। तो इसी पर से आप तीन, कम से कम तीन पीस आप ले लीजिए तोड़कर डाल में से, और इसको सुबह खाली पेट आप चबा चबा कर खाएं। और जो भी इसका छिलका रहता है उसको आप थूक दें, और जो भी इसका रस रहता है इसको आपको खा लेना है चूस कर। तो दोस्तों इसी तरह से आप लोग इस्तेमाल करिए। दोस्तों यदि आपके क्षेत्र में ये नुस्खा मिल रहा है तो आप लोग ज़रूर उसका प्रयोग करें, आप लोग को रिस्पांस मिलेगा। यदि दोस्तों आप लोग के क्षेत्र में ये नुस्खा नहीं मिल रहा है तो अपना नंबर मैं थंब लिंक पर दे दूंगा, आप लोग वहां से संपर्क करके और मुझसे दवा बुकिंग कर सकते हैं। जो बहुत सारी औषधियाँ मिला के मैं दवा देता हूं, जो आप लोग की समस्या बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। और किसी भी प्रकार की धातु रोग, शीघ्रपतन की समस्या है तो आप लोग बुकिंग कर सकते हैं। दोस्तों मैं बता दूं, यदि आप लोग की समस्या दो से तीन महीने की है तो इस नुस्खे से आराम से सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों यदि आपकी समस्या पुरानी हो गई है तो पुराने में दोस्तों उतना सही कारगर काम नहीं कर पाएगी, क्योंकि दोस्तों जब पुरानी समस्या आ जाती है तो बहुत सारी दिक्कतें उसमें आ जाती है, पेट ना साफ़ होना, उसके बाद कब्ज बनना, जो बहुत सारी इन्फेक्शन वगैरह बन जाती है, उसके लिए बहुत सारी औषधियाँ मिला के दवा बनानी पड़ती है, तभी जाके समस्या ख़त्म हो पाती है। तो दोस्तों आप लोग यदि आप लोग की कम दिन से समस्या है तो आप लोग इसका सेवन करिए, आप लोग की समस्या सही हो जाएगी। यदि ज़्यादा दिन का समस्या है तो आप लोग को मैं अपना नंबर यूट्यूब थंबनेल पे दे दूँगा, और दोस्तों वहाँ से मेरा नंबर लेके और बात कर सकते हैं। उसके बाद अपना जो भी समस्या है आप लोग बताइए, मैं उसकी दवा अच्छी तरह से गारंटेड दवा दूंगा, जो आप लोग की समस्या बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी जड़ से। बहुत ही कारगर दवा आपको मिल जाएगा मेरे यहाँ से, वो भी गारंटी के साथ। तो दोस्तों यदि आप लोग चाहते हैं लेना तो आप लोग कॉल करके बात कर लें, आप लोग को दवा मिल जाएगी। और तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।